भारत ने जैसे ही 5G लॉन्च किया, मानो कंपनीज की बाढ़ आ गई। दुनिया की बड़ी से बड़ी कंपनी भारत में निवेश करना चाह रही है और इसमें सबसे बड़ा और इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है भारत की PLI स्कीम ने। PLI स्कीम की वजह से जिन कंपनियों की लिस्ट सिर्फ 15 थी, आज वो बढ़कर के बयालीस हो चुकी है। PLI स्कीम की वजह से भारत ने सिर्फ telecom इक्विपमेंट्स मैन्युफैक्चरिंग में लगभग पांच हजार करोड़ रुपए का निवेश अट्रैक्ट किया है। हाल ही में आई द हिंदू की रिपोर्ट के मुताबिक भारत ने अब बयालीस और कंपनियों को अप्रूवल दे दिया है PLI स्कीम के तहत, ताकि वो भारत में telecom नेटवर्किंग में इस्तेमाल किए जाने वाले कई इक्विपमेंट्स को आसानी से मैन्युफैक्चर कर पाए। इसमें सबसे बड़ी कंपनियां शामिल हैं इलेक्ट्रॉनिक्स, सैमसंग और भी कई कंपनियां, जिसमें से सरकार ने सत्रह कंपनियों को सिलेक्ट किया है सिर्फ डिजाइनिंग के लिए। बाकी कंपनियां यहां पर मैन्युफैक्चर करने का काम करेंगी। बड़ी बात यह है कि telecom इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग के लिए PLI स्कीम के तहत न सिर्फ विदेशी कंपनियां बल्कि देसी कंपनियों को भी प्रोत्साहन मिला है। यहां पर अट्ठाईस MSMEs को भी शामिल किया गया है। टोटल मिलाकर के यहाँ पर बयालीस कंपनी सिलेक्ट की गई हैं, जिसमें लगभग चार हजार एक सौ पंद्रह करोड़ रुपए का निवेश डायरेक्ट अट्रैक्ट किया गया है। और इन बयालीस कंपनियों के चार हजार करोड़ रुपए के निवेश की मदद से इससे लगभग दो दशमलव चार पांच लाख करोड़ की बिक्री आसानी से की जा सकती है और इससे चौवालीस हजार लोगों को रोजगार दिया जा सकता है। बात करें हम अप्रूव्ड लिस्ट की कंपनीज के बारे में, तो यहाँ पर Flextronics Technologies, Samsung India Electronics, Nokia Solutions and Networks, Jubilee Circuits India, Dixon Electric Application, HFCA Limited, ITI Limited, Tejas Network, Rising Stars, Hitech जैसी कई कंपनियों को शामिल किया गया है। आपको याद होगा लगभग एक साल पहले भारत सरकार ने चाइनीज कंपनी ZTE और हुआवी को स्पेशली भारत के telecom सेक्टर से बाहर कर दिया था। इन दोनों कंपनियों ने भारत में कई बार घुसने की कोशिश की, लेकिन उनकी ये कोशिश हर बार नाकाम रही और आज भारत में बयालीस ऐसी कंपनियां हो चुकी हैं जो भारत में telecom इक्विपमेंट्स को आसानी से मैन्युफैक्चर कर सकती हैं। इससे भारत न सिर्फ 5G में बल्कि कुछ समय बाद 6G में भी आसानी से ट्रांसफर हो जाएगा। तो PLI स्कीम के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।